मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक 7 अक्टूबर को आयोजित होगी। ये बैठक टिहरी जिले के नरेंद्र नगर में आयोजित की जाएगी और इस बैठक में सभी चार राज्यों के मुख्यमंत्री और अधिकारी भाग लेने वाले हैं। बैठक देश के गृह मंत्री अमित शाह के नेतृत्व में आयोजित की जाएगी। इससे पहले ये बैठक 24 सितंबर को आयोजित की जानी थी, लेकिन अब जो ये बैठक है सात अक्टूबर को होने वाली है। इस बैठक में तकरीबन तीन दर्जन मुद्दे हैं जिनको लेकर चर्चा की जानी है, उनको लेकर बातचीत की जाएगी। तो नरेंद्र नगर में मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक होने वाली है। सात अक्टूबर को आयोजित होगी ये बैठक। बैठक में चार राज्यों के सीएम और अफसर शामिल होने वाले हैं। केंद्रीय गृह मंत्री की अध्यक्षता में बैठक होगी।
सात अक्टूबर को, जिसमें माननीय गृह मंत्री जी रहेंगे, अध्यक्षता उनकी होती है। चार राज्य हैं, uttarakhand है, यूपी, एमपी और chhattisgarh. तो चारों राज्यों के माननीय मुख्यमंत्री जी रहेंगे और होम सेक्रेटरी सर रहेंगे भारत सरकार से। भारत सरकार के कई विभागों के सेक्रेटरी रहेंगे और बहुत सीनियर ऑफिसर्स रहेंगे साथ में। चारों राज्यों के दो दो माननीय मंत्री जी रहेंगे, चारों राज्यों के चीफ सेक्रेटरी सर रहेंगे और बाकी अधिकारी की टीम रहेगी। जो एजेंडा बिंदु हैं उस पर चर्चा करेंगे।
सात अक्टूबर को ये बैठक आयोजित होने वाली है। जो विधानसभा चुनाव होने हैं राज्यों में, उसको लेकर इसमें चर्चा होगी, क्योंकि चारों राज्यों के सीएम और अफसर इसमें शामिल होने हैं। हालाँकि 2024 को लेकर तो फोकस है ही, उसके अलावा अलग से रणनीतियां भी तैयार होनी है। नरेंद्र नगर में मध्य क्षेत्रीय परिषद की यह बैठक आयोजित होने वाली है। सात अक्टूबर को इस बैठक का आयोजन किया जाएगा। ये बैठक होगी। सबसे बड़ी बात कि जो सात अक्टूबर को बैठक होगी, इसमें अफसर भी शामिल होने वाले हैं, चार राज्यों के सीएम भी शामिल होने वाले हैं। विचार विमर्श होगा, बातचीत होगी। केंद्रीय गृह मंत्री की अध्यक्षता में ये बैठक होने वाली है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह खुद इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। क्या कुछ रणनीति इस बैठक के जरिए बनने वाली है, ये देखना होगा। कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर इसमें चर्चा की जानी है, क्योंकि खबर अब तक यह है कि तीन दर्जन से ज्यादा मुद्दे होंगे जिनको इसमें उठाया जाएगा, जिनको लेकर इसमें बातचीत की जाएगी, जिनको लेकर इसमें मंथन किया जाएगा। तीन दर्जन से ज्यादा अब तक मुद्दे बताए जा रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री खुद इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। मध्य क्षेत्रीय परिषद की यह बैठक आयोजित होगी। सात अक्टूबर को इस बैठक का आयोजन किया गया है। जो ये बैठक होनी है, इसमें अफसर भी शामिल होने वाले हैं और साथ ही साथ चारों राज्यों के जो सीएम होंगे वो भी इसमें शामिल होने वाले हैं। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, बड़ी बैठक होने वाली है और अभी से इसको लेकर रणनीति तैयार की जा रही है। कैसी बैठक होगी, क्या कुछ इसमें होने वाला है, तमाम ऐसे मुद्दे वो भी आपको लगातार बताएंगे। कौन कौन से मुद्दे जिनको इसमें लेकर बातचीत की जाएगी, तीन दर्जन से ज्यादा।
उपेंद्र सिंह राणा संवाददाता हमारे साथ जुड़े हैं और ज्यादा जानकारी के लिए। उपेंद्र, 7 अक्टूबर को बड़ी बैठक होने वाली है, तकरीबन 3 दर्जन मुद्दे जिनको लेकर बातचीत इसमें होगी, और क्या कुछ जानकारी इसको लेकर?
देखिए काजल, जिस प्रकार से 7 अक्टूबर को मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक होनी है, उसमें केंद्रीय गृह मंत्री जिस प्रकार से जो है बैठक में भाग लेंगे और साथ ही चार राज्यों के मुख्यमंत्री जो हैं इसमें हिस्सा लेंगे, जिसमें uttarakhand, उत्तर प्रदेश, chhattisgarh और madhyapradesh के मुख्यमंत्री और साथ ही दो दो मंत्री जो है राज्यों के इसमें शामिल होंगे।
हम्म जी।
और उसके साथ ही जो अधिकारी हैं uttarakhand राज्य के, वो अधिकारी जो है इस बैठक में शामिल होंगे। इसमें कई सारे मुद्दों पर जो है वो चर्चा होनी है। जो सबसे बड़ा मुद्दा है कि सीमांत क्षेत्रों में जो पलायन का मुद्दा है, इस एजेंडे को लेकर जो है वो बातचीत होनी है। अटल आयुष्मान योजना को लेकर जो है वो बातचीत होनी है। साथ ही जो गुड गवर्नेंस को लेकर जो काम अभी तक किए गए हैं उसको लेकर जो है वो बातचीत की जा सकती है। और साथ ही जो जो छात्र ड्रॉप आउट हुए हैं उनको लेकर जो है वो चर्चा होनी है। साथ ही देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं जो इन चार राज्यों में जो विकास कार्य, जो योजनाएं अभी तक चली है, उन योजनाओं में किस तरीके से राज्य काम कर रहे हैं, उन तमाम चीज़ों पर जो है वो सुझाव लिए जाएंगे। दूसरी ओर जिस प्रकार से देहरादून से सहारनपुर की ओर जो रेल लाइन परियोजना को लेकर जो बातचीत होनी है उसको लेकर जो है इस एजेंडे में रखा गया है। तो खासतौर पर इन मुद्दों पर जो है वो चर्चा हो सकती है, जो सूत्र अभी बता रहे हैं। हालांकि ये जरूर है कि जो मध्य क्षेत्रीय परिषद की जो बैठक होनी है उसमें ये साफ तौर पर यह देखा जा सकता है कि इन चार राज्यों में जो विकास कार्य अभी तक हुए हैं, चाहे वो केंद्र सरकार की योजनाओं के तहत हो, राज्य सरकार की योजनाओं के तहत जो कार्य हुए हैं, उसमें किस तरीके से काम होने हैं, उन, उन राज्यों से सुझाव जो है वो लिए जाएंगे, उसमें अप्लीमेंट जो है वो किए जा सकते हैं कि किस तरीके से जो है या madhyapradesh, chhattisgarh में काम हुए हैं, जो अच्छे कार्य होंगे उन कार्यों को जो है सुझाव के तौर पर जो है वो लिया जा सकता है। खासतौर पर अगर uttarakhand की अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो सीमांत क्षेत्रों में जो पलायन का जो दंश जो यहाँ के लोग जो झेल रहे हैं वो सबसे बड़ा मुद्दा जो है वो uttarakhand को लेकर होगा। अगर इस पर चर्चा होती है और इस पर कहीं ना कहीं चारों राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं वो अपने अपने सुझाव जो हैं वो देंगे कि किस तरीके से जो है काम हो सकता है और जो तमाम जो मंत्री अधिकारी जो बैठक में मौजूद रहेंगे इस पर चर्चा जो है वो होगी।
हम्म
आ, साथ ही जो अटल आयुष्मान योजना है जो कि पूरे देश भर में जो है जिस प्रकार से जो चल रही है, ऐसे में आ, किन राज्यों में किस तरीके से अटल आयुष्मान योजना जो है वो काम कर रही है, उनके सुझाव जो है वो लिए जाएंगे। और उस पर जो आ, अभी तक जो है स्वास्थ्य विभाग की ओर से किस तरीके से काम किए गए हैं, आम लोगों लोग जो है किस तरीके से जो लाभान्वित जो है वो हुए हैं, इन तमाम चीज़ों पर जो है वो बातचीत हो सकती है। गुड गवर्नेंस को लेकर जो है वो बातचीत होनी है, क्योंकि चाहे उत्तर प्रदेश हो, chhattisgarh हो, madhyapradesh हो, और uttarakhand हो, इन जगहों पर जिस प्रकार से भाजपा की सरकार है और गुड गवर्नेंस के तहत जो है क्या-क्या कार्य जो है सरकारों के द्वारा जो है अपने अपने राज्यों में किए गए हैं, उनका तमाम चीज़ों का सुझाव जो है वो बैठक में लिए जाएंगे ताकि उस पर जो है वो काम किया जा सकते हैं।
जी।
एक जनता के बीच एक मैसेज देने की कोशिश भी की जा सकती है कि इन चार राज्यों में गुड गवर्नेंस किस तरीके से जो सरकार जो है गुड गवर्नेंस के तहत जो है वो काम कर रही है। तो साफ तौर पर ये देखा जा सकता है कि ये मध्य क्षेत्रीय परिषद की जो बैठक है इसमें कई सारे सुझाव जो है वो हो सकते हैं।
बिल्कुल, और उपेंद्र एक बार और एक बार और दर्शकों को साफ कर दीजिए कौन कौन से सीएम इसमें शामिल होने वाले हैं और जो अफसर होंगे वो अफसर कौन होंगे जो इस बैठक में शामिल होने वाले हैं।
हालांकि सात अक्टूबर को
जी।
देखिए, इसमें चार राज्यों के मुख्यमंत्री जो हैं वो शामिल होंगे, जिसमें uttarakhand के मुख्यमंत्री शामिल होंगे, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री शामिल होंगे, उसमें madhyapradesh के मुख्यमंत्री शामिल होंगे और chhattisgarh के मुख्यमंत्री शामिल होंगे।
हम्म। हम्म।
इन चारों राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं इस बैठक में शामिल होंगे। और अभी क्योंकि मुख्यमंत्री भी जो है जिस प्रकार से madhyapradesh दौरे पर भी हैं और वहां पर जो है आ, माना जा रहा है कि मध्य क्षेत्रीय परिषद की जो बैठक है उसको लेकर इन्वाइट भी जो है वो वहां पर करेंगे madhyapradesh के मुख्यमंत्री को।
हम्म।
उसके बाद वो chhattisgarh भी जाएंगे, वहां के मुख्यमंत्री को इन्वाइट करेंगे। तो साफ तौर पर देखा जा सकता है कि बैठक की तैयारियों को लेकर जो है मुख्यमंत्री लगातार जो है वो काम कर रहे हैं और अभी जो है उनका जिस प्रकार से जो दौरा वहां पर चल रहा है तो ऐसे में उनसे जो है उनको जो है वो uttarakhand इन्विटेशन जो है uttarakhand आने का इन्विटेशन भी जो है वो दिया जाएगा बैठक को लेकर। साथ ही इसमें जो अधिकारी और सचिव जो जिस प्रकार से जो यहाँ पर बैठक में शामिल होंगे, अभी जिस प्रकार से स्वास्थ्य सचिव जो है इसमें खास सबसे पहले जो है वो शामिल होंगे, शिक्षा विभाग के अधिकारी शामिल होंगे और साथ ही जो शहरी विकास मंत्री हैं और जो शहरी विकास से जुड़े हुए जो सचिव हैं वो इस बैठक में जो है वो शामिल होंगे। साथ ही जो अधिकारी हैं इस बैठक में शामिल हो सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग की ओर से जिस प्रकार से जो अटल आयुष्मान योजना के तहत जो राज्य में जो काम किए जा रहे हैं उसको लेकर जो है वो सुझाव दिए जा सकते हैं कि किस तरीके से जो है राज्य में जो है अटल आयुष्मान योजना के तहत जो है वो काम किए जा रहा है और किस तरीके से आम लोग जो है इससे लाभान्वित हुए हैं और कौन-कौन से ऐसे अस्पताल हैं जहां पर अटल आयुष्मान योजना के तहत जो है आम लोगों को सुविधाएं जो है वो दी जा रही है। और साथ ही दूसरी ओर जो आ, अन्य राज्यों के जो मुख्यमंत्री भी जो आ रहे हैं उनसे भी दो मंत्री जो हैं वो शामिल होंगे, उसमें भी स्वास्थ्य मंत्री और आ, अन्य मंत्री जो हैं वो उसमें शामिल होंगे बैठक में, और जो यहाँ के uttarakhand के जो अधिकारी हैं वो इस बैठक में शामिल होंगे। और ये मध्य क्षेत्रीय परिषद की जो बैठक है ये अपने आप में एक खास है, क्योंकि uttarakhand की भौगोलिक परिस्थिति के अनुसार यहाँ के जो पलायन की स्थिति जो लगातार इसका यहाँ का जो दंश झेल रही है उस पर चर्चा हो सकती है, रोजगार के मुद्दों पर चर्चा हो सकती है कि क्या-क्या रोजगार के जो है आयाम खुल सकते हैं, क्या-क्या काम हो सकते हैं, अन्य राज्यों में किस तरीके से।
जी। उपेंद्र, कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है, बिल्कुल उपेंद्र कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि uttarakhand के लिए महत्वपूर्ण अवसर होने वाला है जब ये बैठक होगी।
आ, बिल्कुल, क्योंकि ये बड़ा अवसर होने वाला है, क्योंकि जिस प्रकार से ये, हालाँकि ये पहले जुलाई माह में ये बैठक होनी थी, लेकिन बारिश की वजह से आ, जो है मानसून की वजह से ये बैठक टल गई थी।
जी। जी।
फिर सितंबर में इसकी डेट तय हुई थी, लेकिन कुछ कारणवश जो है ये डेट फिर से टल गई।
हम्म।
अब अक्टूबर में ये बैठक होनी है और अपने आप में ये बैठक जो है बड़ी खास है, क्योंकि जिन मुद्दों पर हम बात कर रहे हैं, जो एजेंडा रखा जाना है, पलायन का मुद्दा हो, स्वास्थ्य का मुद्दा हो, शिक्षा का मुद्दा हो, ये एक ऐसे मुद्दे हैं जो मूलभूत मुद्दे हैं और जो uttarakhand की जरूरत भी है। और जो चीज़ें यहाँ की जो कनेक्टिविटी के क्षेत्र में देहरादून से सहारनपुर के लिए जो रेलवे कनेक्टिविटी का जो जो काम को लेकर जो चर्चा होनी है और यहाँ पर जो मेट्रो लाइन को लेकर जो बातचीत होनी है, इन तमाम चीज़ों को लेकर जो चर्चा यहाँ पर होगी, तो उससे ये तय है कि कहीं ना कहीं यहाँ के विकास को लेकर और यहाँ के आने वाले विकास कार्यों को लेकर जो है एक फीड जो है वो तय करेगा कि किस तरीके से जो है वो काम किया जाना है और कैसे जो है अन्य राज्यों में इन पर जो है काम हो रहा है, उसका फीडबैक जो है वो लिया जा सकता है। इन तमाम चीज़ों पर चर्चा होनी है और इन चीज़ों को लेकर जो है सरकार भी लगातार जो है वो काम कर रही है। तमाम जो मंत्री हैं, सचिव हैं, वो इन बैठक की तैयारियों में जो है वो जुटे हुए हैं। जिस प्रकार से केंद्रीय गृह मंत्री इस बैठक में शामिल होंगे तो कहीं ना कहीं इस पर जो है खास तौर पर जो है वो चर्चा होनी और फोकस रहेगा कि इन चार राज्यों में किस तरीके से राज्य सरकार की ओर से जो है गुड गवर्नेंस के तहत काम हो रहे हैं, राज्य सरकार की क्या-क्या ऐसी योजनाएं हैं जो जनता से सीधा जो है वो लाभ पहुंचा रही है, इन तमाम चीज़ों पर चर्चा होगी।
हम्म।
chhattisgarh, उत्तर प्रदेश और जो madhyapradesh के जो राज्य हैं वहां पर के मुख्यमंत्री अपने राज्यों में क्या-क्या ऐसी योजनाएं चला रहे हैं जिससे जो है वहां के से लोगों को सीधा जो है वो लाभ पहुंच रहा है और उसका इफेक्ट uttarakhand में कितना हो सकता है, अगर वो योजनाएं अगर uttarakhand में लाई जा सकती है तो इन चीज़ों पर चर्चा होनी है।
जी। बिल्कुल।
तो खासतौर पर ये देखा जा सकता है कि uttarakhand के लिए एक बड़ी बैठक है और uttarakhand के विकास के लिए, यहाँ की योजनाओं के लिए, आने वाले भविष्य के लिए जो है ये बड़ी बैठक जो है ये मानी जा रही है।
बिल्कुल, और आने वाले समय में इसका जो लाभ है, इसका फायदा है, वो भी दिखाई देगा। उपेंद्र, बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए। तो महत्वपूर्ण बैठक जो कि 7 अक्टूबर को होने वाली है, चारों राज्यों के इसमें सीएम शामिल होने वाले हैं, अफसर भी इसमें शामिल होंगे। महत्वपूर्ण बैठक ये uttarakhand के लिहाज से भी हो जाती है।